वेलकम आपके अपने चैनल स्कूल से लेबस में आप देख रहे हैं एक ऐसी सीरीज जहां पर आप एक वीडियो में एक नया आशा भी सीखते हैं और उसका डेली यूज अपने लाइफ में भी सीखते हैं तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो को सब्सक्राइब कर सकते हो फ्री में और हिट कर दो बेल आइकन को ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं आज आपके लिए कोई वर्ड नहीं एक मुहावरा है वो मुहावरा है to give the benefit of doubt इसका मतलब होता है to believe someone or something even when you are unsure इसका मतलब है कि किसी वैक्ती या किसी चीज़ पर भरोसा करना जब आप असम अंजस्म हो आपको पता नहीं कि ये चीज़ हुई है या नहीं हुई है for example अगर समझो आपका फोन गुम गया है और अपको लगता है कि आपके छोटे भाई ने ओफोन गुमाया हो लेकिन आपको ऐसे भी लगता है कि शायद मुझसे ही ये गुम गया हो तो इस टाइम पर इस शब्द का उपयोग किया जा सकता है आप अपने भाई को benefit of doubt मतलब doubt करने का जो एक benefit है वो आप उसको दे सकते हो और उस पर doubt नहीं कर सकते हो ठीक है तो अब हम लोग देखेंगे इसके कुछ sentences जो आप daily life में use कर सकते हो पहला sentence है the empires couldn't decide after seeing the replay and give the batsman benefit of doubt ये आपने कई बार cricket में देखा होगा आप तस्वीर में भी देख सकते हो कि कई बार empires ना run out का replay देखते हैं थर्ड empire लेकिन कभी कभी ना वो replay clear नहीं होता तो उस ताइम पर benefit of doubt मतलब doubt होने का जो benefit है वो batsman को दिया जाता है ठीक है अगला sentence देखते हैं he told us about his success story and we gave him the benefit of doubt यहाँ पर देख सकते हो कुछ लोग बेटे हैं और एक जो वेक्ती है वो अपनी success के बारे में लगातार बोल रहा है लेकिन जो और वेक्ती है उन्हें लग रहा है कि यह शायद से जूट बोल रहा है या फिर लंबी लंबी फेक रहा है लेकिन उन्हें इसकी सच्चाई पता नहीं इसलिए उन्होंने उसे benefit of doubt दिया मतलब ना चाहते हुए भी उस पर विश्वास किया अगला sentence देखेंगे He said he was late because he couldn't find the address and we gave him the benefit of doubt इस sentence में ऐसा कहा गया है कि वो वेक्ती late हो गया क्योंकि उसे address नहीं मिला ठीक है और हमने इस बात को मान लिया हमको doubt तो हुआ लेकिन doubt में हा ना दोना था मतलब शायद से इसे late हुआ भी हो या फिर उसे ना भी हुआ हो तो इसके वज़े से हमने उसे benefit of doubt दिया और उसकी बात पर विश्वास कर लिया ये तो थी हमारी वीडियो अब बारी है आपकी आपको इस शब्द का उपयोग करके benefit of doubt का एक sentence बनाना है और वो comment box में लिखना है मैं आपकी comment जरूर पढ़ता हूँ तो मिलते हैं next video में लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लो hit कर दो bell icon को और video को like और share जरूर कर देना कि वीडियो बनाने में बहुत ही महत लगती है तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए goodbye